हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका English Advantage की online classes में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको सेंटेंस करेक्शन के कुछ बेस्ट सेंटेंसेस बताऊंगा। ये सारे सेंटेंसेस मैं एक्सप्लेन करूंगा और इनके आंसर्स बताऊंगा। ये सारे सेंटेंसेस सभी banking exams के लिए और SSC exams के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्योंकि ये कॉमन क्वेश्चंस हैं और रिपीट होते रहते हैं इस तरह के क्वेश्चंस, कॉन्सेप्ट बेस्ड ये क्वेश्चंस हैं। तो इनको मैं यहाँ डिस्कस करूँगा। और आगे बढ़ने से पहले यहाँ एक वेबसाइट का मैं एड्रेस दे रहा हूँ आपको, let us study together dot C O। इसको आप विजिट कर सकते हैं और यहाँ पर काफ़ी सारा फ्री कंटेंट आंसर के साथ आपको मिल जाएगा। तो इसको आप विजिट करें और इसका फ़ायदा उठाएं, डेफिनेटली आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। तो इससे पहले मैं आगे बढ़ूँ, यहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहूँगा इस target batch के रिगार्डिंग। यदि आप अपनी सफलता सुनिश्चित करना चाहते हैं सभी banking एग्ज़ाम में और SSC एग्ज़ाम में, एक्सपर्ट गाइडेंस आप लेना चाहते हैं, फ्री नोट्स आप लेना चाहते हैं और पूरा पूरा सिलेबस आप कंप्लीट करना चाहते हैं बिना किसी कोचिंग की मदद से, तो हमारा ये target batch आप join कर सकते हैं। इसमें आप घर बैठे लैपटॉप पर या अपने सिस्टम पर आप पढ़ाई कर सकते हैं और पूरा कोर्स इसमें आपका सिलेबस कराया जाएगा, सारे लेटेस्ट पैटर्न के इसमें क्वेश्चन कराए जाएंगे, पूरी grammar इसमें कंप्लीट होगी, सारे वोकेबलरी के क्वेश्चंस कराए जाएंगे, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस होंगे इसमें। और इसमें जैसे प्री एग्ज़ाम Banking का यदि हम लें तो Banking में इंग्लिश के थर्टी क्वेश्चन आते हैं। तो एग्ज़ाम से एक महीने पहले मैं थर्टी थर्टी क्वेश्चंस के काफ़ी सारे मॉक टेस्ट आपको करवाऊंगा, बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित। तो इससे आपको बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंस आएगा और डेफिनेटली आप प्री को निकाल पाएंगे। और प्री के बाद फिर मेंस के लिए मैं चालीस चालीस क्वेश्चंस के आपको मॉक टेस्ट करवाऊंगा, इंटरव्यू की पूरी तैयारी करवाऊंगा इसमें मैं आपको। तो आपके लिए एक बेहतरीन डिसीजन ये हो सकता है। इसको आप join कर सकते हैं W W W dot bankers point dot O R G पर। यहाँ पर आप साइन अप करें, फिर लॉगिन करें, अपना कोर्स आप चूज़ करें वहाँ पर जो भी आपको लेना है, और ऑनलाइन पेमेंट करके जैसे ही आपका पेमेंट डन होगा आपकी क्लासेस वहाँ पर एक्टिवेट हो जाएंगी। लेसन वन, लेसन टू, इस तरह से आप देख सकते हैं। एक ही क्लास को आप कितनी भी बार देख सकते हैं। तो ये एक अच्छा बेनिफिट है इसका। वहाँ पर एक डिस्कशन फोरम है, वहाँ पर कोई भी क्वेश्चन आप पुट कर सकते हैं, विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स उसका आंसर आपको मिल जाएगा। तो एक्सपर्ट गाइडेंस यदि आप लेना चाहते हैं और सिलेक्शन अपना सुनिश्चित करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ आइए, आपका स्वागत है। target batch आप join करिए और अपनी सफलता सुनिश्चित करिए। मेरा नंबर भी यहाँ पर दिया है, इसके रिगार्डिंग मुझे आप कॉल कर सकते हैं किसी भी टाइम और डेफिनेटली मैं आपके क्वेश्चंस का जवाब दूंगा। तो यहाँ से हम क्वेश्चन शुरू करते हैं। ये टिपिकल Banking और SSC क्वेश्चन है, रिपीट होते रहते हैं ये क्वेश्चंस। देखिए, जैसे ये है question number one, the only bad thing about these flowers are the pollen which causes allergy in many people. यदि आप इस सेंटेंस को ध्यान से देखें तो थोड़ा सा टिपिकल लगता है, टफ सेंटेंस ये लगता है, लेकिन यदि आपको कॉन्सेप्ट याद है तो आप इसको आराम से कर सकते हैं। यहाँ जो रियल सब्जेक्ट है वो ओनली बैड थिंग है, ये है आपका real subject, the only bad thing, ठीक है। तो ओनली बैड थिंग सिंगुलर है, तो इसलिए सिंगुलर के साथ यहाँ पर आप क्या लगाएंगे, यहाँ पर आप लगाएंगे इज, ठीक है। आप कंफ्यूज हो सकते हैं इसमें कि आर के पहले चूंकि ये फ्लावर्स लगा हुआ है, लेकिन रियल जो इसका सब्जेक्ट है वो इसमें फ्लावर्स ना होके द ओनली बैड थिंग है। तो इसीलिए यहाँ पर ये आर ना आके इस आर के स्थान पर आप क्या लगाएंगे, आर के स्थान पर आप लगाएंगे इसमें इज। और इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो होगा सेकंड। ये एक टिपिकल Banking और SSC क्वेश्चन है जिसमें कि सब्जेक्ट को काफ़ी ज़्यादा लंबा कर दिया जाता है और स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, वो रियल सब्जेक्ट को देख नहीं पाते। तो ये एक बहुत ही टिपिकल सेंटेंस है। इस तरह के सेंटेंसेस को आप काफ़ी प्रैक्टिस करिए। अगर बेसिकली देखा जाए तो ये सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का ही क्वेश्चन है और, अ, काफ़ी एक्सपेक्टेड ये क्वेश्चन है। नेक्स्ट हम देखते हैं this is the only organisation which could somehow continue to making. तो ये वाला सेंटेंस तो सरल है, कुछ खास इसमें आपको नहीं करना है। यहाँ पर टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी तो यही इसका आंसर होगा, मतलब थर्ड इसमें आंसर होगा। टू मेकिंग की जगह आप टू मेक इसमें कर सकते हैं और इस तरह से इसको सॉल्व कर सकते हैं आप। नेक्स्ट हम देखते हैं many more would have died if they hadn't received the timely helping from the relief team. क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर निकालना कोई ज़्यादा कठिन नहीं है। टाइमली हेल्प होगा, यहाँ पर टाइमली हेल्पिंग नहीं होता, क्योंकि सहायता को हम हेल्प बोलते हैं, हेल्पिंग नहीं बोलते। इस सेंटेंस का मतलब क्या है? इस सेंटेंस का मतलब है कि many more would have died, काफ़ी ज़्यादा लोग और मर सकते थे यदि उनको टाइम पर हेल्प नहीं मिली होती। तो टाइमली यहाँ पर एक, अ, टाइमली यहाँ पर एक एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है और हेल्प यहाँ पर एक नाउन है, ठीक है। तो नाउन को जो क्वालिफाई करता है वो एडजेक्टिव करता है, तो इसलिए यहाँ पर इस हेल्पिंग को आपको नाउन फॉर्म में चेंज करना होगा, ठीक है। तो ये हेल्पिंग यहाँ पर गलत है और ये थर्ड यहाँ पर आपका आंसर इसमें होगा। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। A man along with his wife and two children, इसमें भी सब्जेक्ट को काफ़ी लंबा कर दिया गया है, were rescued with the help of an army helicopter. एक व्यक्ति को उसकी पत्नी के साथ और दो बच्चों के साथ रेस्क्यू किया गया एक आर्मी हेलीकॉप्टर के द्वारा। तो इस तरह के जो सब्जेक्ट होते हैं जिसमें जैसे ये मैन है, ठीक है, मैन जुड़ा हुआ है किसके साथ, वाइफ के साथ और दो बच्चों के साथ। तो रियल जो सब्जेक्ट है इसमें वो मैन है, ना कि हिज वाइफ और टू चिल्ड्रन। मतलब अलोंग विथ से पहले जो वर्ड आएगा उसके अकॉर्डिंग सब्जेक्ट आएगा। ये जो वर्ड होते हैं जैसे अलोंग विथ हुआ, एज वेल एज हुआ, इन एडिशन टू हुआ, ठीक है, इनके पहले जो वर्ड होगा उसके अकॉर्डिंग वर्ब आएगी। तो मैन चूंकि यहाँ पर सिंगुलर है तो इसलिए यहाँ पर हम वर ना लगाते हुए हम क्या लगाएंगे, हम लगाएंगे यहाँ पर वॉज। तो उस तरीके से ये सेंटेंस आपका सही हो जाएगा और थर्ड इसमें आपका आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। Certain amounts of stress at work is natural but it is important that one learns to keep it in the right proportion. मतलब कुछ एक सर्टेन अमाउंट का एक स्ट्रेस जरूरी है। अगर स्ट्रेस नहीं होगा, आपको चिंता फिक्र नहीं होगी तो आप काम ही क्यों करेंगे, लेकिन उसको एक राइट प्रपोर्शन में होना जरूरी है। तो अमाउंट जो होगा इसमें आप एस नहीं लगाएंगे। यहाँ पर देखिए सर्टेन अमाउंट, एक निश्चित मात्रा, ठीक है। सर्टेन अमाउंट का मतलब है एक निश्चित मात्रा, और मात्रा जो होती है वो हमेशा सिंगुलर होती है, तो इसलिए अमाउंट्स लिखना यहाँ पर गलत है। और इसमें आंसर होगा आपका फर्स्ट, क्वेश्चन नंबर फाइव में। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। The success of the government sponsor job guarantee programme has resulted in a drastic drop in poverty. जो, जो गवर्नमेंट के स्पॉन्सर्ड प्रोग्राम है उसकी वजह से पॉवर्टी को नीचा करने में, पॉवर्टी को डिक्लाइन करने में काफ़ी हेल्प मिली है। तो यहाँ पर ये भी एक टिपिकल Banking क्वेश्चन है जिसमें देखिए गवर्नमेंट जॉब है, लेकिन वो कैसा जॉब है, वो स्पॉन्सर्ड जॉब है, government sponsored job, a job that is sponsored by government, ठीक है। तो यहाँ पर जॉब को, जॉब वो कैसा है, वो स्पॉन्सर्ड जॉब है, ठीक है। तो जॉब जो है वो नाउन है, उसके बगल में आपको एडजेक्टिव लगाना होगा, गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड जॉब। तो इस तरह के क्वेश्चन मैं काफ़ी पहले भी करवा चुका हूँ यूट्यूब पर, ठीक है। इसमें आपको स्पॉन्सर की जगह क्या करना होगा, स्पॉन्सर्ड, गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड जॉब, और इस तरीके से ये सेंटेंस सही हो जाएगा। और इसमें आपका आंसर क्या होगा, इसमें आपका आंसर होगा सेकंड। क्वेश्चन नंबर सेवन और एट देखते हैं। The board's decision has provided employees with the opportunity to acquire up to hundred shares by the company. मतलब बोर्ड के डिसीजन ने एम्प्लॉय को ये राइट दिया है कि वो कंपनी के हंड्रेड शेयर, हंड्रेड तक वो ले सकते हैं, ठीक है। तो कंपनी के शेयर हैं ये, कंपनी के शेयर वो ले सकते हैं। तो hundred share of the company यहाँ पर आपको बोलना पड़ेगा, जो शेयर हैं वो कंपनी के हैं, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर आपको ऑफ बोलना पड़ेगा और थर्ड इसमें आपका आंसर होगा। तो ये इस तरह के सेंटेंस काफ़ी आते हैं Banking और SSC एग्जाम में। He had telephoned yesterday to ask how much of the youth who attend our classes would be interested in working for a textile company. ठीक है, he had telephoned yesterday मतलब उसने कल टेलीफोन किया था ये पूछने के लिए कि कितने परसेंट, अ, लोग, अ, जिन्होंने हमारी क्लास join की थी वो इंटरेस्ट होंगे टेक्सटाइल कंपनी के लिए काम करने में। तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये, काफ़ी स्टूडेंट इसमें कंफ्यूज हो सकते हैं और इस तरह के क्वेश्चंस बहुत आते हैं Banking और SSC एग्जाम में, जिसमें कंफ्यूजन की संभावना काफ़ी ज़्यादा होती है।
अब इसमें जो सबसे बड़ा कंफ्यूजन है वो है यूथ। ठीक है, यूथ हम जवानी को भी बोलते हैं, लेकिन यूथ का मतलब एक, एक यंग व्यक्ति को भी, भी हम यूथ बोलते हैं, और यूथ के साथ आप डेफिनेटली ऐसा आप लगा सकते हैं। ठीक है, तो चूंकि यहाँ पर व्यक्तियों की बात हो रही है, अटेंड जो करेंगे, अटेंड करने का काम कौन करेगा? अटेंड करने का काम व्यक्ति ही करेंगे, काउंटेबल नाउन ही करेगी। ठीक है, युवा अवस्था, यूथ का मतलब होता है युवा अवस्था या जवानी, तो आपकी युवा अवस्था किसी चीज़ को join नहीं करेगी, व्यक्ति किसी चीज़ को join करेंगे, यदि आप कॉमन सेंस अप्लाई करें तो। इसलिए यूथ का मतलब है यहाँ पर यंग पीपल या यंगस्टर्स। ठीक है, तो यंग पीपल जो है वो काउंटेबल नाउन है, तो इसलिए यहाँ पर आप how much की जगह आप how many आप बोल सकते हैं। यहाँ पर how much यहाँ पर गलत होगा, तो उस हिसाब से यहाँ पर सेकंड आपका आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एट का। क्वेश्चन नंबर नाइन और टेन देखते हैं। Some genuine issues exist with the newly adopted system. देखिए इसमें क्या गलती है, बहुत ही अच्छा सेंटेंस है ये, ये भी टिपिकल Banking का क्वेश्चन मैंने लिया है, इस तरह के क्वेश्चन आते रहते हैं। <clears throat> चूंकि यहाँ पर आपका जो रियल सब्जेक्ट है वो क्या है, इश्यूज आपका रियल सब्जेक्ट है, तो इश्यूज यहाँ पर प्लूरल है तो इसलिए एग्जिस्ट यहाँ पर सही है। ठीक है, लेकिन इसी इशू के लिए दूसरी बार आई है नीड, जिसको कि सिंगुलर में रखा गया है, ये गलत है यहाँ पर। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर नीड्स की जगह आप नीड बोलेंगे और ये सेंटेंस आपका सही हो जाएगा। थर्ड यहाँ पर आपका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं, what man can die better than serving his own country. तो यहाँ पर देखिए काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये और काफ़ी कंफ्यूजिंग ये हो सकता है आपके लिए। चूँकि ये क्वेश्चन है तो इसलिए यहाँ पर what man can आप नहीं बोलेंगे, आप बोलेंगे what can man. ठीक है, पहले डब्ल्यू एच वर्ड आएगा, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब आएगी, उसके बाद सब्जेक्ट आएगा। जैसे how can you do it, आप ऐसे नहीं बोलेंगे कि how you can do it, आप बोलेंगे how can you do it, क्योंकि ये क्वेश्चन है तो इसलिए यहाँ पर आपका आ, इन दोनों वर्डों को आपको इंटरचेंज करना होगा। How can man इस तरीके से बोलना पड़ेगा और फर्स्ट इसमें आंसर हो जाएगा आपका। The boy who was guilty with having stolen the cell phone came out with the truth. ये तो काफ़ी सरल है, कोई कठिन क्वेश्चन नहीं है। ये गिल्टी के बाद ऑफ आता है, विद नहीं आता, और फर्स्ट इसका आंसर होगा। देखिए इस तरह के क्वेश्चन भी काफ़ी आते रहते हैं Banking एग्जाम में, जिसमें स्टूडेंट कंफ्यूज हो, जा, हो जाते हैं, हु आएगा या हुम आएगा। तो इस तरह के सेंटेंसेस में आपको ये देखना होता है कि वो जो हु जो लगा हुआ है वो किसके लिए लगा हुआ है। देखिए यहाँ पर I know जो है वो अपने आप में एक क्लॉज है या अपने आप में एक कंप्लीट पार्ट है, क्योंकि आई एक सब्जेक्ट है और नो, नो इसका वर्ब है, सब्जेक्ट और वर्ब ये तो कंप्लीट हो गया, मतलब इस वर्ब के लिए ये सब्जेक्ट यहाँ पर दिया हुआ है। ठीक है, यदि आप I know को यहाँ से हटा दें और आप फिर सेंटेंस को पढ़ें तो देखिए सेंटेंस कैसा होगा, she is the teacher whom has help. अब आप बताइए कि who has helped बोलेंगे आप या हुम हैज हेल्प्ड बोलेंगे, तो डेफिनेटली who has helped आप बोलेंगे। ठीक है, ये इससे कनेक्टेड है, तो यहाँ पर, यहाँ पर आप हुम के स्थान पर, आप हुम के स्थान पर यहाँ पर आ, हु का प्रयोग करेंगे। ठीक है, तो सेकंड में इसमें आपका आंसर हो जाएगा। थर्टीन देखते हैं, you can not demand all your article unless you do not. तो ये भी सरल क्वेश्चन है। अनलेस का मतलब क्या होता है? इफ नॉट. ठीक है, तो अनलेस वाला जो क्लॉज है उसमें आप ये नॉट नहीं लगा सकते आप, तो इसमें आप बोलेंगे अनलेस यू गिव. ठीक है, अनलेस यू गिव, इसमें डू नॉट आप नहीं लगाएंगे और बी इसमें आपका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। We insisted but neither Jonah nor her assistant. देखिए, जब दो सब्जेक्ट नीदर और नॉर से जुड़े होते हैं तो नॉर के बाद जो सब्जेक्ट आएगा उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर वर्ब लगेगी। तो ये असिस्टेंट जो है ये सिंगुलर है, तो इसलिए यहाँ पर आपको, यहाँ पर आपको सिंगुलर वर्ब का यूज़ करना पड़ेगा। तो थर्ड इसमें आपका आंसर होगा। फिफ्टीन सिक्सटीन देखते हैं। There is just not enough time in my unit to sit round talking about how we feel about each other. काफ़ी अच्छा ये क्वेश्चन है, ये भी एक टिपिकल क्वेश्चन है जो कि banking exam का ही एक क्वेश्चन है। ठीक है, तो इसमें क्या गलती हो सकती है, इसमें आप देखें इसको और इसको एनालाइज करें कि कहाँ पर इसमें गलती हो सकती है। देखिए, जब हम सिट अराउंड करते हैं, इसको हम बोलते हैं सिट राउंड भी बोलते हैं, सिट अबाउट भी बोलते हैं और सिट अराउंड भी बोलते हैं। तीनों ही ये एक्सप्रेशन है और इन तीनों का ही मतलब होता है कि आराम से बैठे होना, कुछ नहीं करना और रिलैक्स करना, उसको हम बोलते हैं सिट अराउंड। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए बात किसकी हो रही है, यहाँ पर जो बात हो रही है वो यूनिट की हो रही है कि मेरी यूनिट मतलब एक डिपार्टमेंट या डिपार्टमेंट का एक पार्ट जिसमें कम से कम आठ दस लोग होते हैं। यूनिट में कभी भी दो लोग नॉर्मली नहीं होते, पाँच से ज़्यादा लोग एक यूनिट में होते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर ईच अदर का प्रयोग नहीं होगा, यहाँ पर वन अनदर का प्रयोग होगा। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और फोर इसमें आपका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखते हैं। The act will be passed with a comfortable majority if all the partisans of her group. देखिए ये भी एक आ, कितना अच्छा क्वेश्चन है ये। इसमें जो आपका सब्जेक्ट है वो क्या है, पार्टीजन्स है। ये काउंटेबल नाउन है और प्लूरल है, तो इसलिए वर्ब कैसी आएगी, प्लूरल आएगी। फेवर्स यहाँ पर गलत है, फेवर्स के स्थान पर आप क्या बोलेंगे, फेवर। ठीक है, फोर इसमें आपका आंसर होगा। सेवनटीन और एटीन देखते हैं। Hardly had I enter the airport, no sooner के बाद हम देन लगाते हैं और हार्डली के बाद हम वेन लगाते हैं। तो यहाँ पर ये गलती है, इस देन के स्थान पर इसमें वेन आएगा और नो सूनर के बाद हम T H A N then लगाते हैं। इसको भी आप हमेशा ध्यान रखिए कि नो सूनर के बाद टी एच ई एन वाला देन नहीं आएगा, T H A N then आएगा और हार्डली के बाद हम वेन लगाते हैं। तो थर्ड इसमें आपका आंसर होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं, an anti terrorism cell is opened by the town police three months ago as a precautionary measure.
एक सेल खोला गया, एंटी टेररिज्म एक सेल खोला गया पुलिस के द्वारा, लेकिन वो सेल कब खोला गया? तीन महीने पहले। तीन महीने पहले खोला गया, इसका मतलब ये पास्ट टेंस में चला गया, और जब ये पास्ट टेंस में चला गया तो यहाँ पर आपको वर्ब भी पास्ट टेंस में ही रखनी होगी। ठीक है, इसके स्थान पर आप क्या लगाएंगे? आप लगाएंगे was, an anti terrorism cell was opened. तो इस तरीके से इसमें क्वेश्चन नंबर 18 का जो आंसर होगा वो होगा फर्स्ट। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। The artist who was giving detailed description of the sculptures, sculptures was speaking fluently French. Fluent French होगा, फ्लुएंटली फ्रेंच हम क्यों बोलेंगे? या तो आप, आ, स्पीकिंग, आ, फ्लुएंट फ्रेंच बोलिए या स्पीकिंग फ्लुएंटली बोलिए। ठीक है, तो फ्रेंच यहाँ पर एक नाउन है, तो उसको बताने के लिए हम, उसको क्वालिफाई करने के लिए हम क्या बोलेंगे? एडजेक्टिव से हम उसको मॉडिफाई करेंगे। तो वो फ्रेंच बोल रहा था, लेकिन कैसी फ्रेंच बोल रहा था? वो फ्लुएंट फ्रेंच बोल रहा था, स्पीकिंग फ्लुएंट फ्रेंच। तो यहाँ पर फ्लुएंटली ये गलत है, और यदि आप फ्रेंच यहाँ से हटा दें तो फिर फ्लुएंटली यहाँ पर सही हो जाएगा, स्पीकिंग फ्लुएंटली, क्योंकि फिर ये एडवर्ब बन जाएगा और एडवर्ब जो है ये, ये वर्ब से फिर क्वालिफाई हो जाएगा यदि आप ये नाउन यहाँ से हटा दें। लेकिन चूंकि नाउन दी हुई है तो नाउन को मॉडिफाई करने के लिए यहाँ पर आपको एडजेक्टिव को, एडजेक्टिव का प्रयोग करना होगा, और फ्लुएंट एक एडजेक्टिव होता है। ठीक है, तो speaking fluent French. Question number 20 को हम देखते हैं। Martin would attempt to open the umbrella when her spectacles slipped off. देखिए, जब उसके स्पेक्टिकल स्लिप हुए तो उसके बैकग्राउंड में कुछ काम हो रहा था। जब हम पास्ट सिंपल टेंस को लगाते हैं तो उसके बैकग्राउंड में हमेशा पास्ट कंटिन्यूस टेंस होता है। जैसे I was having my lunch when he came, ठीक है, जब वो आया तो मैं अपना लंच कर रहा था। जब वो आया तो उसके बैकग्राउंड में एक काम चल रहा था, वो काम क्या था कि उस समय मैं एक लंच, अपना लंच कर रहा था। तो उसी तरीके से Martin, uh, was attempting to open the umbrella when her spectacles slipped off. उसके जो स्पेक्टिकल्स हैं स्लिप्ड ऑफ हुए, कब हुए? जब वो, uh, अम्ब्रेला को खोलने की कोशिश कर रहा था या कर रही थी। तो इसलिए यहाँ पर वुड अटेम्प्ट के स्थान पर आप क्या लगाएंगे? मार्टिन वॉज अटेम्प्टिंग। ठीक है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये और काफ़ी कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है। ये सारे जितने भी बेस्ट क्वेश्चंस हैं जो रिपीट होते रहते हैं ssc और banking exams में, मैंने लिए हैं इसमें, और डेफिनेटली इससे अब आपको काफ़ी फ़ायदा हुआ होगा। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में। और ये है एक टेस्ट क्वेश्चन जो मैंने आपके लिए रखा है यहाँ पर। Road is difficult but it is far worth the endeavour. इसका सही आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में आपका लिख के, आपको लिख के भेजना है, डेफिनेटली मैं अप्रिशिएट करूँगा। और ये हिंदी में है ये वीडियो, इसका इंग्लिश वर्जन भी मैं इसी चैनल पर अपलोड करूँगा जिसका नाम है English Advantage यूट्यूब चैनल। और इस चैनल पर मैं और भी वीडियोस अपलोड करूँगा सभी banking exams के लिए और ssc एग्जाम के लिए। आप इस चैनल को देखते रहिए और सारे इसके वीडियो आप देखें।
कंक्लूड करने से पहले या मैं एक बार और आपको इन्फॉर्म करना चाहूँगा, यदि आप सेलेक्ट होना चाहते हैं, गवर्नमेंट जॉब लेना चाहते हैं तो हमारा ये target batch आप join करें। आपका बहुत बहुत स्वागत है। BankersPoint.org पर आपको जाना है, वहाँ पर आप साइन अप करें, फिर लॉग इन करें, अपना कोर्स चूज़ करें, जो भी आपको कोर्स लेना है, कॉम्बो पैक लेना है या इंडिविजुअल केवल इंग्लिश का ही पैक लेना है। तो इंग्लिश का यदि आप पैक लेते हैं तो चौबीस सौ पचास रुपये उसकी फ़ीस है, जिसमें आप प्री, मेंस और इंटरव्यू सबका <clears throat> सबका मैं गाइड करूँगा आपको। Free Study Material मिलेगा आपको। और ये आप इसके लिए आपके पास लैपटॉप होना ज़रूरी है या सिस्टम होना ज़रूरी है, या आप किसी साइबर कैफ़े में इसको देख सकें तो आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा ये। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें कि मोबाइल पर ये सपोर्ट नहीं करेगा, क्योंकि इसकी जो बेस्ट तैयारी होती है वो सिस्टम पर ही होती है, तो इसलिए हमने इसको सिस्टम के लिए ही बनाया है। और सबसे बड़ी बात इसमें क्या है कि कुछ स्टूडेंट प्री में पास हो जाते हैं लेकिन और मेंस में फ़ेल हो जाते हैं। तो प्री में पास हो गए आप और मेंस में आप फेल हो गए तो कोई भी आपको फ़ायदा उससे नहीं होगा। आपको जब तक किसी भी कोचिंग का कोई भी फ़ायदा नहीं होगा जब तक आपका फाइनल सिलेक्शन किसी भी एग्ज़ाम में नहीं होता। तो इसीलिए इस target batch में मैं पूरा आपको प्री, मेंस और इंटरव्यू तक का आपको पढ़ाऊँगा और फाइनल सिलेक्शन तक आपको ले जाऊँगा, आपके साथ रहूँगा। इसमें पर्सनल सपोर्ट मैं आपको दूंगा, डिस्कशन फोरम के थ्रू, मोबाइल के थ्रू, मेल के थ्रू। बहुत ही बेहतरीन ये एक हो सकता है। बाईस सौ तेईस स्टूडेंट इसमें ऑलरेडी जुड़ चुके हैं और यहाँ पर आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं, कोई भी आपकी प्रॉब्लम हो तो डेफिनेटली मैं आपकी हेल्प करूँगा। और इसको आप join करें और इसका आप फ़ायदा उठाएं। ये मेरा नंबर है, आप मुझे कॉल कर सकते हैं। मेरा ईमेल आईडी भी यहाँ पर दिया हुआ है। ऑनलाइन मॉक टेस्ट सीरीज यदि आप लेना चाहते हैं तो test dot English advantage dot in यहाँ से आप ले सकते हैं और सभी एग्जाम्स के लिए अवेलेबल है, उसका आप फ़ायदा उठा सकते हैं। English Advantage Group फेसबुक पर है, इसको आप ज़रूर join करें। यहाँ पर सारे notifications मैं डालता रहता हूँ। So thank you very much for watching this video. Thank you.